जो लोग विदेश में एम बी बी एस की पढ़ाई करना चाहते हैं उन्हें इस बारे में बहुत सारे संदेह होंगे, जैसे कि शिक्षा की गुणवत्ता, सुरक्षा, सबसे अच्छा मेडिकल कॉलेज, विदेश में पढ़ाई के बाद के अवसर आदि। सारे सवालों का स्पष्ट और प्रमाणित विकल्प है केवल Davao medical college. Davao medical college Philippines के दवाओ शहर में स्थित है। दवाओ मेडिकल कॉलेज को दवाओ मेडिकल स्कूल फाउंडेशन भी कहा जाता है। क्वालिटी मेडिकल एजुकेशन प्रदान करने में पांच दशकों की अपार विशेषज्ञता के साथ इस कॉलेज ने हजारों भारतीय छात्रों को डॉक्टर बनाकर उनके सपनों को साकार किया है। दवाओ शहर दुनिया के शीर्ष दस सबसे सुरक्षित शहरों में से एक है। यहां की सरकार ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए विशेष कानून लागू किया है और यहां अपराध दर भी बहुत कम है। यहां तक कि कभी-कभी पूरे महीने में एक भी मामला दर्ज नहीं होता। शहर लगातार पुलिस की निगरानी में रहता है, इसलिए एम बी बी एस की पढ़ाई करने जा रहे लड़कों या लड़कियों के अभिभावकों को दवाओ शहर में उनकी सुरक्षा की चिंता करने की आवश्यकता नहीं। यहाँ की जलवायु भी हमारे देश की जलवायु परिस्थितियों जैसे ही है। पूरे साल तापमान तीस से चालीस डिग्री सेल्सियस रहता है। अतः जलवायु के कारण छात्रों को किसी असुविधा का सामना नहीं करना पड़ता। जो छात्र यूक्रेन, रूस, चीन जैसे ठंडे देशों में पढ़ाई करने का विकल्प लेते हैं, उन्हें वहां की जलवायु के कारण भारी असुविधा का सामना करना पड़ता है, जैसे कि खान पान, पहनाव और ट्रांसपोर्टेशन आदि का। लेकिन दवाओ घर से दूर घर जैसा है। इसके अलावा फिलीपाइंस एक अंग्रेजी बोलने वाला देश है। लगभग सभी लोग अंग्रेजी बोल सकते हैं। तो हमारे छात्र जो दवाओ मेडिकल कॉलेज में एम बी बी एस की पढ़ाई करने जा रहे हैं, उन्हें भाषा को लेकर भी कोई समस्या नहीं होगी। इन सभी कारणों से हमारे कई भारतीय छात्र दवाओ मेडिकल कॉलेज को चुन रहे हैं। जलवायु, सुरक्षा, भाषा सब कुछ ठीक है, लेकिन भोजन के मामले में फिलीपाइंस के लोग पश्चिमी संस्कृति का पालन करते हैं। इस वजह से हमारे छात्रों को फिलीपाइंस में भोजन के बारे में समस्याओं का सामना करना पड़ता था। एस जी कंसल्टेंसी ने इसका अवलोकन किया और उन्होंने दवाओ मेडिकल कॉलेज के पास लड़कों और लड़कियों के लिए अलग अलग ए सी हॉस्टल की स्थापना की और स्वादिष्ट भारतीय घरेलू भोजन उपलब्ध। इस प्रकार हमारे भारतीय छात्रों की देखभाल के लिए एस जी कंसल्टेंसी लगातार काम कर रही है। दवाओ मेडिकल कॉलेज में अत्याधुनिक चिकित्सा शिक्षा प्रणाली है। यह न केवल फिलीपाइंस में बल्कि विश्व में भी सबसे आधुनिक एवं सर्वश्रेष्ठ मेडिकल कॉलेजों में से एक है। आमतौर पर एम सी आई की मान्यता चाहने वाले प्रत्येक विदेशी मेडिकल कॉलेज को मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में आवेदन करना पड़ता है, लेकिन एम सी आई सिर्फ उन्हीं कॉलेजों को मान्यता देता है जिन्होंने सभी सुविधाओं में सुधार किया है और एम सी आई की जांच में अच्छे परिणाम प्राप्त किए हैं। उस सूची में Davao मेडिकल कॉलेज का होना सौभाग्य की बात है। इसके अलावा Davao मेडिकल कॉलेज को डब्ल्यू एच ओ द्वारा भी मान्यता प्राप्त है। जहां तक Davao मेडिकल कॉलेज में शिक्षा की बात है, कक्षाओं में शिक्षा का माध्यम सिर्फ अंग्रेजी होगा। आमतौर पर हर कॉलेज में लेक्चरर पढ़ाते हैं, लेकिन Davao मेडिकल कॉलेज में विशेषज्ञ डॉक्टर छात्रों को पढ़ाते हैं। इस वजह से छात्र लेक्चर्स को स्पष्ट रूप से समझते हैं और डॉक्टर्स ऐसी कई चुनौतियों के बारे में बताते हैं जो उन्हें किसी विशेष मामले में मिली, और ये भी बताते हैं कि उन्होंने इन मामलों का सफलतापूर्वक इलाज कैसे किया। इस वजह से छात्रों को आसानी से यह समझ में आ जाता है कि यदि भविष्य में इस तरह के मामले उनके सामने आते हैं तो मामले को कैसे हल किया जाए। इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में भी Davao मेडिकल कॉलेज बहुत आगे है। यहां एक विश्वस्तरीय पुस्तकालय है जहां छात्रों के लिए दुनिया भर की कई पुस्तकें और चिकित्सा क्षेत्र के कई पत्रिकाएं उपलब्ध हैं, जो केवल कुछ प्रतिष्ठित कॉलेजों द्वारा ही उपलब्ध होती है। प्रैक्टिकल कराते समय भारत में बीस से पच्चीस छात्रों के बीच एक शव होता है, लेकिन Davao मेडिकल कॉलेज में सिर्फ आठ से दस छात्रों के लिए एक शव उपलब्ध होता है। यही नहीं, सिंगापुर के बाद एशिया में Davao मेडिकल कॉलेज एकमात्र ऐसा कॉलेज है जिसमें सिमुलेशन लैब की सुविधा है। इस सिमुलेशन लैब में पुतलों को लाया जाता है और उनसे सिमुलेशन किया जाता है। वो सभी ऐसे कार्य करते हैं जो एक मानव शरीर करता है, चलने के अलावा। वे छात्रों को दैनिक रूप से एक बीमारी को पुतले में इंजेक्ट करके बीमारी को ठीक करने का तरीका सिखाएंगे ताकि छात्र व्यवहारिक रूप से सब कुछ समझ सके। हम कह सकते हैं कि ये सिमुलेशन लैब सुविधा Davao मेडिकल कॉलेज की सर्वश्रेष्ठ विशेषताओं में से एक है।
हमें यहाँ पढ़ने के लिए काफ़ी सारी फैसिलिटी।
सेंटर भी है। इसमें छात्र छोटे समूहों में विषयों पर चर्चा करते हैं, परीक्षा की तैयारी करते हैं, यहां तक कि छात्र जर्नल्स भी तैयार कर सकते हैं जिन्हें कॉलेज प्रशासन के अनुमोदन के बाद प्रकाशित किया जा सकता है। प्रत्येक दो समूह पर एक वरिष्ठ संकाय को पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया जाएगा। Davao मेडिकल कॉलेज में छात्रों को साप्ताहिक, मासिक, त्रैमासिक, अर्धवार्षिक आदि रूप में कई परीक्षाएं देना होती है, वो भी एम सी क्यू पैटर्न में। इससे छात्रों को हमारे देश में राष्ट्रीय परीक्षा देने और पी जी सीट प्राप्त करने में भी आसानी हो जाती है, जबकि यूक्रेन, रूस आदि देशों में अध्ययन करने वाले छात्र मौजूदा M C I screening test pass करने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, Davao मेडिकल कॉलेज के छात्र पहले प्रयास में ही M C I screening test pass करते हैं और साथ ही ऑल इंडिया टॉप टेन में स्थान हासिल करते हैं। भारत में अध्ययन करने वाले और हमारे देश में सरकारी डॉक्टरों के रूप में काम करने वालों के लिए भी Davao मेडिकल कॉलेज के छात्र सरकारी अस्पतालों में भी शीर्ष स्थान पर है। Davao मेडिकल कॉलेज में अध्ययन कर रहे छात्रों के लिए क्लिनिकल एक्सपोजर उनके तीसरे वर्ष के एम बी बी एस पाठ्यक्रम से शुरू होगा। इसका मतलब है कि वे अपने अध्ययन के तीसरे वर्ष से अस्पतालों में काम करना शुरू कर देते हैं और अपने चौथे वर्ष में उन्हें हर समय अस्पताल में काम करते हुए कोर्स पूरा करना होता है। Davao मेडिकल कॉलेज चार हज़ार बेड वाले Davao Doctors Hospital, दक्षिणी फिलीपाइंस चिकित्सा केंद्र, ब्रोकेनशायर हॉस्पिटल आदि से संबंध है, जहां छात्र विभिन्न प्रकार के रोगियों को संभालना और उनका उपचार करना सीखते हैं। यह भी एक तथ्य है कि चार हज़ार बेड वाले मेडिकल कॉलेजों की सुविधा हमारे देश में बहुत ही सीमित है। Davao मेडिकल कॉलेज के छात्रों को आखिर के अठारह महीने एक सरकारी अस्पताल में और एक निजी अस्पताल में काम कराया जाता है, ताकि पूरे साल वे सारी विभागों के संपर्क में रह सके और विभिन्न प्रकार के रोगियों और डॉक्टर विभिन्न विभागों और अस्पताल में डॉक्टर पेशेंट के बीच के संबंध को भी जान सके। और प्रत्येक छात्र को पूरी प्रक्रिया सीखने के बाद डॉक्टर की देखरेख में कम से कम दस से बीस डिलीवरी करनी होती है।
यहाँ पे मैं दो हज़ार अठारह में आया था, मैं अपना फर्स्ट ईयर यहाँ पे कर रहा था। यहाँ की एनाटॉमिकल लैब्स काफ़ी अच्छी हैं। यहाँ पे अच्छी खासी मात्रा में यहाँ पे बॉडीज़ हैं जहाँ पे आप जाके सीख सकते हैं। एंड सेकेंड ईयर मेरा पूरा कॉलेज वहाँ पे कॉलेज में निकलने वाला था, बट पैंडमिक की वजह से हमें यहाँ पे uh, अपने घरों पे और डॉर्मेट्रीज़ में निकालना पड़ा। बट फिर भी डी एम एस एफ की तरफ से हमें अपने regular classes, regular cases and third year में आने के बाद जो क्लिनिकल रोटेशंस होते हैं वो भी हमें यहाँ पे कराए जा रहे हैं। I mean जैसा हो सकता है वो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। सो, हमें अपना रेगुलर केस आता है हर हफ्ते का, जिसके बारे में हम डिस्कस करते हैं एंड टीचर खुद हमारा पेशेंट बन के हमारे क्वेश्चंस को आंसर करता है।
कभी कभी छात्रों को अस्पतालों में छत्तीस घंटे की सीधी शिफ्ट से गुजरना पड़ता है। हाँ, हालांकि ये कठिन लगता है, इससे छात्रों को भविष्य में और कोरोना महामारी जैसे महामारी स्थितियों में मदद मिलेगी, जहां उन्हें छत्तीस घंटे या उससे अधिक समय तक अस्पतालों में काम करना पड़ता है। कई छात्रों का कहना है कि छत्तीस घंटे की इस तैयारी से उन्हें इस तरह की परिस्थितियों में तनाव महसूस नहीं होता। जिन छात्रों ने चीन, Ukraine, रूस, जॉर्जिया आदि देशों में अध्ययन किया है, भारत लौटकर आने पर उन्हें एक साल के लिए इंटर्नशिप करना पड़ता है। जिन छात्रों ने इन जैसे देशों में अध्ययन किया है वे बहुत सी चीजों को नहीं समझ पाते हैं क्योंकि वे ठंडे देश हैं। भारत में रोग के पैटर्न और इन ठंडे देशों में रोग के पैटर्न पूरी तरह से अलग है। लेकिन Davao Medical College Philippines में अध्ययन करने वाले छात्रों के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारे देश और फिलीपींस में जलवायु परिस्थितियां और रोगों के प्रकार भी समान हैं। चूंकि वे पहले से ही इन बीमारियों का इलाज कर चुके होते हैं, अतः भारत लौटने के बाद उन्हें किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। और इन देशों में पढ़ने वाले छात्रों की डॉक्टरों और मरीजों से बातचीत कम होती है क्योंकि वे वहां के लोगों की भाषा नहीं समझते हैं। लेकिन Davao Medical College Philippines में पढ़ने वाले छात्रों को यह समस्या नहीं होती है। फिलीपींस में लगभग सभी लोग अंग्रेजी बोल सकते हैं। यही नहीं, हमारे केंद्र सरकार ने भी घोषणा की है कि फिलीपींस से अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद लौटे छात्रों को एक साल की इंटर्नशिप करने की आवश्यकता नहीं है। इस वजह से छात्र अपना बहुमूल्य एक वर्ष का समय इंटर्नशिप में बर्बाद किए बिना पीजी प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। Davao Medical College उन छात्रों के लिए सबसे अच्छा विकल्प है जो America, Germany, Australia, U K आदि देशों में पीजी करना चाहते हैं, क्योंकि Davao Medical College में पाठ्यक्रम संयुक्त राज्य अमेरिका की शिक्षा प्रणाली से संबंधित है और Davao Medical College में अध्ययन करने वाले छात्र भी U S M L E परीक्षा को आसानी से पूरा कर लेते हैं।
To congratulate the graduates of the medical degree program of the College of Medicine of the Davao Medical School Foundation Incorporated. We are truly pleased that you have chosen to study here in Davao and in one of the best medical schools of the country. May you all do your share in nation building and serve your fellow men. Love your country and honor your flag. Again, congratulations.
Thousand medical stu- Indian medical students in our school. And we hope to continue with this partnership with S G Consultancy, care of Satish here, Mister Satish. And I would like to make mention that Mister Satish has been providing us with Indian students.
फिलीपाइंस लोगों के खान पान पश्चिमी संस्कृति से प्रभावित है। इस वजह से हमारे भारतीय छात्रों को फिलीपाइंस में भोजन की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उनकी इस समस्या को देखते हुए एसजी कंसल्टेंसी ने Davao मेडिकल कॉलेज के पास ही लड़कों और लड़कियों के लिए अलग अलग हॉस्टल की स्थापना की और स्वादिष्ट भारतीय घरेलू भोजन उपलब्ध करा रहे हैं। एसजी कंसल्टेंसी ने इन छात्रावासों में भोजन तैयार करने के लिए भारतीय शेफ नियुक्त किए हैं। अगर किसी भी छात्र को किसी भी चीज को लेकर समस्या आ रही है तो एसजी कंसल्टेंसी उस समस्या को जल्द से जल्द हल करने के लिए कार्रवाई करेगी। इस तरह एसजी कंसल्टेंसी केवल छात्रों को ही नहीं बल्कि अभिभावकों को भी तनाव मुक्त करती है।
सो फर्स्ट ईयर में इंडिया जैसे सब्जेक्ट्स होते हैं anatomy, physiology, biochemistry. And anatomy के लिए एक इनके पास एक स्पेशल ये होता है जिसे एनाटोमाज कहते हैं, जिसमें आप एक स्क्रीन पर पूरे ह्यूमन कैडावर को देख सकते हैं एंड बिना डिसेक्ट किए ही आप उसे अंदर से स्टडी कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर एक एनाटॉमी लैब भी होता है जहाँ पर आप कैडावर्स को डाइसेक्ट कर सकते हैं। मतलब आपको ग्रुप्स में डाइसेक्ट करना होता है, कुछ प्री डिसेक्टेड कैडावर्स होते हैं जिन्हें आप स्टडी कर सकते हैं। फिर बायोकेमिस्ट्री और फिजियोलॉजी में यहाँ पर केस डिस्कशंस होते हैं, मतलब जो टॉपिक आपको पढ़ाया जाएगा उसके बेस पर ही आपको एक केस दिया जाएगा जिसका आपको इंटरप्रिटेशन करना होता है एंड उससे क्या होता है कि आपका क्लिनिकल ज्ञान बढ़ जाता है।
माता पिता भारत में तनाव मुक्त रह सकते हैं क्योंकि एसजी कंसल्टेंसी उनके बच्चों को दवाओं में घर के माहौल से दूर एक घर प्रदान कर रही है और उत्कृष्ट भोजन और सुरक्षा प्रदान कर रही है। S G consultancy Davao medical college का फॉर्म भरने से लेकर स्नातक की पढ़ाई पूरी कर वापस भारत लौटने तक छात्रों का पूरा ध्यान रखती है। छात्रों और उनके माता पिता के लिए चौबीसों घंटे उपलब्ध रहने और उनकी हर जिम्मेदारी लेना एसजी कंसल्टेंसी की विशेषता है।
అబ్రాడ్కి వెళ్ళేటప్పుడు స్టూడెంట్స్కి ఎంబీబీఎస్ చేసేటప్పుడు అవకాశం ఉంటుంది.
नमस्ते। पेरेंट्स, गार्डियंस और स्टूडेंट्स को अब्रॉड में एक अच्छा मेडिकल कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए काफ़ी कंफ्यूजन होती है और काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
ఒకవేళ ఎవరైనా వెళ్ళొచ్చు, Davao medical college.
तो ये काफ़ी जिम्मेदारी वाला काम हो जाता है कि आप एक अच्छा कॉलेज अच्छी तरीके से सेलेक्ट कर सकें।
మనం ఎంబీబీఎస్ ఇక్కడి నుంచి అబ్రాడ్కి వెళ్ళిన తర్వాత వాళ్ళు టూ అవర్స్ ర్యాంప్ చూసి అక్కడ ప్రాక్టికల్ సిక్స్ ఇయర్స్ ప్రాక్టికల్గా చైనా, యూకే, రష్యా కెళ్ళి
अब एक अच्छा कॉलेज अगर सेलेक्ट करना है तो उनको तीन पैरामीटर्स के बेसिस पे सेलेक्ट किया जा सकता है।
six six ఇయర్స్ డ్యూరేషన్ ఈ సిక్స్ ఇయర్స్ డ్యూరేషన్ అక్కడ ఉన్నారా లేదా అన్నది మనం కానీ కొత్తగా వచ్చిన.
पहला है सेफ्टी, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर और तीसरा वहाँ पे खान पान और वहाँ की जलवायु। फिलीपींस एक ऐसी कंट्री है और वहाँ पे Davao मेडिकल स्कूल फाउंडेशन यानी Davao मेडिकल कॉलेज एक ऐसा कॉलेज है जो इन तीनों पैरामीटर्स पे फिट बैठता है। सेफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो ऑब्वियसली अगर आप बाहर भेजा रहे हैं अपने बच्चों को तो आप चाहेंगे कि उनकी सेफ्टी जो है आपकी प्राथमिकता हो। उसके अलावा वहाँ पे हमारे ख़ुद के हॉस्टल्स हैं, separate boys and girls hostel, तो आपके बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर की मैंने बात की, ये college international standards के लाइब्रेरीज, लैब्स और क्लासेस के साथ है। एन एम सी ने अभी दो हज़ार बाईस से next national exit test की घोषणा की है, जो कि इंडिया से पढ़ने वाले स्टूडेंट्स और अब्रॉड से पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के बीच का अंतर हटा देता है। तो आप चाहे दिल्ली से पढ़ें या यू पी से पढ़ें या साउथ में चेन्नई से पढ़ें, कर्नाटका, हैदराबाद या किसी भी राज्य से पढ़ें या अब्रॉड में किसी भी कंट्री से पढ़ें, सबको नेक्स्ट के द्वारा ही या तो डॉक्टर की प्रैक्टिस करनी है या फिर पी जी कोर्स करना है। तो ये अंतर तो हट गया। उसके अलावा जो है फ़िलीपींस में Davao Medical College में यू एस करिकुलम फॉलो किया जाता है, जिसमें कि ज़्यादा प्रैक्टिकल बेस्ड नॉलेज दी जाती है और क्लिनिकल एक्सपोजर भी काफ़ी अच्छा होता है। यहाँ पे डॉक्टर्स की निगरानी में बच्चे, स्टूडेंट्स माइनर ऑपरेशंस करते हैं, डिलीवरीज करते हैं, तो प्रैक्टिकल नॉलेज काफ़ी गेन कर लेते हैं। खाने पीने के लिए हम लोग ने अपने खुद के मेस रखे हैं, जो हम भारतीय खाना बच्चों को देते हैं। और जलवायु के हिसाब से भी फ़िलीपींस का climate Indian climate के अनुसार है, तो उनको ना ही ज़्यादा ठंडी सहन करनी पड़ती है, ना ही ज़्यादा गर्मी। अगर बच्चे वहाँ पे जाकर के ख़ुद से पकाएं, पकाने में अपना टाइम वेस्ट करें, कपड़े धोने में अपना टाइम वेस्ट करें, तो उनके पढ़ाई के आवर्स कम हो जाते हैं, जो हम नहीं चाहते। हम लोग उनका ख्याल रखते हुए उनको टाइम से खाना पहुंचाते हैं। वहाँ पे हम नहीं चाहते कि वो किसी भी दूसरे एक्टिविटीज़ में अपना टाइम वेस्ट करें। S G Consultancy अगर चाहे तो अनेकों कॉलेज में, दूसरे कंट्रीज़ में भी एडमिशन्स करा सकता है, लेकिन ये हमारी प्राथमिकता नहीं है। हमारी प्राथमिकता है कि बच्चे सही जगह जाएं, सही कॉलेज जाएं, वहाँ से पढ़ लिख करके सफल डॉक्टर बने। इसी वजह से हमने जो है एक ही कंट्री और एक ही कॉलेज को सेलेक्ट किया है जहाँ पे हम बच्चों का एडमिशन्स कराते हैं, और वो है Davao Medical School Foundation. और ये एक बेस्ट कॉलेज है जिसकी वजह से हमने इसी को प्राथमिकता दी है। S G Consultancy का एम है hundred percent parents and students satisfaction. हम चाहते हैं कि बच्चे खुश रहें, पेरेंट्स खुश रहें और ऑब्वियसली वो सही जगह से पढ़ करके सफलता हासिल करेंगे। तो ये हमारा प्रयास रहा है और निरंतर ये प्रयास भी रहेगा कि स्टूडेंट्स यहाँ से पढ़ लिख करके एक सफल डॉक्टर बने और मानवता की सेवा करें। नमस्कार।
अपने लाभ को प्राथमिकता दिए बिना S G Consultancy लगातार आपके बच्चों की देखभाल कर रही है और उनके सुनहरे भविष्य का मार्ग प्रशस्त करती है। पिछले सात वर्षों से S G Consultancy ने एक हजार से अधिक छात्रों को फिलीपाइंस भेजकर उनके डॉक्टर बनने के सपने को साकार करने में मदद की है।
यही नहीं, भारतवर्ष में Davao Medical College के लिए S G Consultancy अधिकृत कंसल्टेंसी है। इससे आप समझ सकते हैं कि हमारी परामर्श सेवाएं कितनी अनोखी है। S G Consultancy ने अपनी सेवाएं विस्तृत करते हुए अब अपने हैदराबाद कॉर्पोरेट ऑफिस के अलावा अपना अधिकृत हेड ऑफिस उत्तराखंड के देहरादून में स्थापित किया है। जो छात्र छात्राएं डॉक्टर बनके अपने व्यक्तिगत और प्रोफेशनल करियर को प्रगति देना चाहते हैं, वे छात्र छात्राएं संपर्क करें S G Consultancy Services, T eleven, third floor, N C R Plaza, New Cantt Road, Dehradun, Uttarakhand two four eight zero zero one.
Phone numbers.
Nine zero six eight zero one four zero one four, nine zero six eight seven two three four five zero, eight six five zero one, four nine two two eight.